किसानों का दूसरा आंदोलन और उग्र होता जा रहा है। वो मिट्टी खोदने वाली मशीनें लेकर पंजाब हरियाणा की सीमाओं पर पहुँच गए हैं। हरियाणा पुलिस ने कहा है कि यह मशीनें किसान हटाए वरना कार्रवाई की जाएगी। किसानों ने अपना दिल्ली चलो मार्च एक बार फिर से शुरू करने का निर्णय लिया है। बता दें कि इन मशीनों के इस्तेमाल से पंजाब हरियाणा सीमा पर तैनात सुरक्षा कर्मियों को नुकसान पहुँच सकता है। किसान पोकलेन और जेसीबी लेकर प्रदर्शन स्थल पर डटे हुए हैं। इसी बीच केंद्र के अनुमान के अनुसार पंजाब हरियाणा सीमा पर 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कार और 10 मिनी बस के अलावा कई अन्य छोटे वाहनों के साथ लगभग 14,000 लोग जमा हैं और उसने इसे लेकर पंजाब सरकार के समक्ष कड़ी आपत्ति जताई है। सूत्रों ने मंगलवार को यह जानकारी दी है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पंजाब सरकार को भेजे पत्र में कहा कि पिछले कुछ दिनों से राज्य में कानून व्यवस्था की बिगड़ती स्थिति चिंता का विषय है और मंत्रालय ने राज्य सरकार को कानून तोड़ने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने को कहा है। गृह मंत्रालय ने कहा कि किसानों की आड़ में कई उपद्रवी पंजाब की हरियाणा से लगी शंभू सीमा के पास भारी मशीनरी जुटा रहे हैं और पथराव कर रहे हैं। मंत्रालय ने कहा कि केंद्रीय सुरक्षा एजेंसियों द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट के अनुसार लगभग 14,000 लोगों को राजपुरा अंबाला रोड पर शंभू बैरियर पर एकत्र होने दिया गया और उनके साथ लगभग 1200 ट्रैक्टर ट्रॉली, 300 कार, 10 मिनी बस और अन्य छोटे वाहन भी है। उसने दावा किया कि इसी तरह पंजाब ने ढाबी गुजरा बैरियर पर करीब 500 ट्रैक्टर ट्रॉलियों के साथ लगभग 4500 लोगों को इकट्ठा होने की अनुमति दी है। मंत्रालय ने पंजाब सरकार से कहा कि पंजाब में कानून व्यवस्था की बिगड़ती स्थिति पिछले कुछ दिनों से चिंता का विषय बनी हुई है, क्योंकि ऐसा लगता है कि विरोध की आड़ में उपद्रवियों और कानून तोड़ने वालों को पथराव करने और भारी मशीनरी जुटाने की खुली छूट दे दी गई है और उनका इरादा पड़ोसी राज्यों में अशांति और अव्यवस्था पैदा करना है। मंत्रालय की तरफ से कहा गया कि इसके मद्देनजर किसानों के विरोध की आड़ में विघटनकारी गतिविधियाँ कर रहे सभी लोगों पर अंकुश लगाने के लिए तत्काल समीक्षा किए जाने और कड़ी कार्रवाई किए जाने का अनुरोध किया जाता है। गृह मंत्रालय ने यह भी कहा कि रिपोर्टों के अनुसार अदालत ने पंजाब सरकार से यह सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि प्रदर्शनकारी बड़ी संख्या में इकट्ठा न हो और उसने खासकर राजमार्गों पर ट्रैक्टर ट्रॉली, जेसीबी और अन्य भारी उपकरणों के इस्तेमाल पर गंभीर आपत्ति जताई है। उधर पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय ने कहा कि हाईवे पर ट्रैक्टर ट्रॉली का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मोटर व्हीकल एक्ट का हवाला देते हुए हाईकोर्ट ने कहा कि किसान अमृतसर से दिल्ली ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर निकले हुए हैं, जो गैर कानूनी है। मुख्य न्यायाधीश जी एस संधावालिया और जस्टिस लपिता बनर्जी की पीठ ने कहा कि सबको अपने अधिकार पता है, लेकिन कुछ संवैधानिक कर्तव्य भी होते हैं। हाईकोर्ट ने पंजाब सरकार से पूछा कि उसने किसानों के इतने बड़े विरोध प्रदर्शन की अनुमति कैसे दी। पंचकुला स्थित अमरावती एनक्लेव के रहने वाले अधिवक्ता उदय प्रताप सिंह ने इस संबंध में जनहित याचिका दायर की थी। ऐसे में क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।